सम्भालिष सिच्छामित्र भाई बहलो मैं रवीन सिंग आम सिच्छक सिच्छामित्र रसोसेशन प्रदेश को साध्यक्ष अपने उत्ताप्रदेश की 75 जनपत के जिला ध्यक्षों को ये निर्देशित किया जाता है जैसा कि पुरानी पैंसन को ले करके उत्तर प्रदेश के प्रात्मिक सिछक्षंग और संयुक्त कर्मचारी संग मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष द्वारा हमारे मंच पे आ करके बड़ी वहन को आसिरवाद दिया गया है जिसके सापेच्ष में सवी जिला अधेच्षों को निर्देशित किया जाता है यदि प्रात्मिक स्चा म्यत्र्षंग पुरानी पैंसल बहाली के मुद्य को ले कर विद्यालय बंद करने का आवहन करता है तो सभी कि मैं उत्तर प्रदेश प्रात्मिक सिच्छा संग से भी अनुरोद करना चाहता हूं कि जिस प्रकार पिता और पुत्र का संबंद होता है उसी तरीके से आपका ये वेटा आपनी अपनी पीड़ा को छिपा करके जो पुरानी बाते थे उनको भुला करके आज आपके कंधे से कंधा मिला करके आपके आंदोलन में आपका सहयोग कर रहा है उत्तर प्रदेश का एक लाख बहत्तर हजार परिवार तो साथ ही मैं भी अपेच्छा करता हूं उत्तर प्रदेश के प्रात्मिक सिच्छा सिच्छक संग से कि जब भी आउसक्ता पड़ेगी अपने इन छोटे भाई बहनों का आप लोग भी कंधे से कंधा मिला करके आंदोलन में प्रतिभाग करेंगे साथ ही मैं कहना चाहूंगा अपने सभी उत्तर प्रदेश के जिला अध्यक्ष बलाक अध्यक्ष नयापंचायत अध्यक्ष जो भी पदा अधिकारीगर है यदि प्रात्मिक सिच् करें और पुरानी बातों को भूल करके नई शुरुबात कीजिए आपको मालूम है इस दुख की घड़ी में आपका उत्तर प्रेश का प्रात्मिक सिच्छक संग आपके मंच पे आकर कि सरकार से अलुने विने कर रहा है कि सिच्छा मित्रों की समस्याओं का जल्द निप्त परके तारा करें आपको मालूम है जब भी सिच्छा मित्रों का स्ययोग किसी संगठर ने किया है तो हमारे सिच्छा मित्र भाई बैलों ने दिल खोल कर उसका सम्वान किया है और मैं पेछा प्रात्मिक सिच्छा संग के सभी पता अधिकारीगड जो जन्पहों दस्तर में ह वो अपने आम सिच्छक सिच्छामित्र एसोसेशन के जिला अध्यक्ष का कंदे से कंदा मिला करके उनकी हर लड़ाई में उनका साथ देंगे और आपको पूरी तरह से अस्वस्त करते हैं कि आम सिच्छक सिच्छामित्र एसोसेशन आपकी पुरानी पेंशन बहाली के मुद् कि इस मुश्किल की घड़ी में जब भी आपके बेटे को आपकी आउसक्ता होगी तो आप लोग भी कंदे से कंदा मिला करके आम सिच्छक सिच्छामित्र अस्योसियेशन का सहयोग करेंगे इसी आशा और विश्वास के साथ सभी को निर्देशित किया जाता है कि जो भी मिला करके उनका सहयोग करेंगे धन्यवाद